यूपी समय दिल राज्जों में दो दिन होगी तेज बारेश, गर्मी से मिले ग्यू रहत, दिले में भी जमा जम बरसात का अलट, उत्रप्रदेश में तेज 25 जोलाई के बीच, पश्मीर रजिस्थान ने 25 जोलाई और पुर्वे रजिस्थान में तेज 26 जोलाई को तेज ब पहाड़ों की बात करें या फिर मध्य महराष्ट गुजरात जैसे रज्जों की भारे बारिश से लोगों का जन जीवन अस्तिपस्त हो गया है, वह समय भाग का नुमान है कि कौकर मध्य महराष्ट ये घाटे लागों गुजरात में आज यानि की 30 जोलाई को भारे बरसात होगी, इसी किसाब इसमें कभी भी आएगी, वहीं ही माचल प्रदेश, उत्तरा खंड, पश्णी मिरजेस्थान, साउथ वेस्ट और मध्य प्रदेश में आज भारे बारिश की जितावनी है, इसके अलावा उत्तर पश्णी भारत के हिस्तों में 25 जोलाई से 30 बरसात का अल पुर नगर कानपुर देहा, लग्णों बारा मकी फरोखाबाद, कनोज, राय परेली, अमीठी सुल्तान पुर, गौतम बुद्र नगर, अमेटकर नगरायोध्या, पुलर शेहर अलीगर, हातरस, कास गर्ज, एटा, आगरम मेंपुरी, इटावा, और एया फतैपुर, प्र खंडवा और हर्दा स्टेट हाईवे बंद और एजलर चारी, मद्यबदेश में फिल्हाल भारी बारश जारे रहे की, मौसम भाग ने कई जिलों के लिए और एजलर जारी किया है, मौसम भाग का कहना है कि प्रदेश में बैतुल, रतला, मुझन और आगरमाल वाजिलों मे कहीं कहीं अति भारी बारश की संभावना है, भारी बारश की वज़े से हर्दा खंडवा स्टेट हैडवे बंद हो चुका है, मौसम भाग का कहना है कि प्रदेश के बैतुल, रतला, मुझन और आगरमाल वाजिलों में कहीं कहीं अति भारी बारश की संभावना है, जिसे द के साथ ही कई लागों में ठंका गिनने की वियाशंक जताएं कई हैं विहार में भारी बारिश को लेकर अलर्ट मुसम भाग के मुताविक अगले 2-3 गंटों में विहार की राजधनी पठना समेथ भोचपुर अर्वल और अंगाबाद बेगुसराय बकसर रहतास नवादा बीका नेर जेसल मेर चुरू सीकर प्रताफगण और नागर जिलों में अच्छी खासी बारिश की संभावना है जिसे देखते हुए विभाग ने और जलाट भी चारी किया है वहीं बार मेर जालोर में अतिभारी बारिश हो सकती है 24 जुलाई को मौसम भागने रास्तमन सिरोही टोक उदेपुन नागर जिलों में भारी बारिश होनी की संभावना द्यक्त की है